Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है how to change your life, खुद को बेहतर कैसे बनाएं, अपनी लाइफ को चेंज कैसे करें। क्योंकि आजकल हर कोई अपनी लाइफ से परेशान है, अपनी लाइफ को बेटर करना चाहता है, खुद को बेहतर करना चाहता है, लेकिन ये सिर्फ आपकी चाहते हैं, हम उस चाहत को पूरा कैसे करें, सपने हैं उसे पूरा कैसे करें। तो चाहते आपकी हैं, सपने आपके हैं, तो एक्शन भी आपको ही लेना होगा। उसके लिए अपने लाइफ में हम क्या बदलाव करें या अपने लाइफ को कैसे बदलें। तो इसलिए ज़रूरी है इस चीज़ को समझना कि हम परिस्थितियाँ तभी बदल सकते हैं जब हम खुद को बदलें। हम सिर्फ चाहते हैं कि हमारी परिस्थितियाँ आने वाले समय में बदल जाए, हालात बदल जाएं, लेकिन दोस्तों हालात तब बदलेंगे जब हम खुद बेहतर बनेंगे और खुद बदलेंगे। ये हंड्रेड परसेंट रियल है, सच्चाई है। तो आज की इस वीडियो में मैं ग्यारह बातें लेके आई हूँ कि अपने हालात, अपना सिचुएशन कैसे हम बदलें, how to change your life in 2023। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, वर्तमान से घबराना मत। हाँ दोस्तों, वर्तमान में, present में अभी आपकी सिचुएशन बद से बदतर हालात में हो, आप कैसे भी हो, फटे हाल में हो, कहने का मतलब आपकी स्थिति बहुत बुरी हो, अगर अच्छी हो तो अच्छी बात है, कहने का मतलब आपका अभी वर्तमान जैसा भी हो, आप बहुत ज़्यादा सफलता नहीं पाए हो, बहुत लोगों से पीछे हो, बहुत पीछे हो, तो उस सिचुएशन में भी आपको घबराना नहीं है, धैर्य से काम लेना है और लाइफ में निरंतर जो काम कर रहे हो उसे और बेटर करते जाना है। अपने अंदर आग लगा लो जिससे कि बाहरी आग आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाए। कहने का मतलब है कि अपने अंदर आगे बढ़ने का, कुछ करने का, कुछ कर गुजरने का जुनून ऐसा पैदा कर लो कि बाहरी, कहने का मतलब आंधी है, तूफान है, या लोग कुछ भी कहें, उनकी बातों को इग्नोर करो, या उनकी बातें, नेगेटिव बातें, तू कुछ नहीं कर सकता, तू कुछ नहीं कर सकती, आप पे कोई भी इम्पैक्ट ना डाल पाए, ऐसा अंदर से आग लगी होनी चाहिए, जुनूनी बनो। तो इस तरह से आपको वर्तमान से घबराना नहीं है, अपने अंदर एक आग लगानी है, जीत की आग, भूख की आग, ऐसी भूख जो कभी मिटने की नहीं। आपको कितना भी कामयाब हो जाओ लाइफ में, लेकिन आपको लगेगा कि अभी हमें और आगे बढ़ना है और कुछ लाइफ में करना है। इस तरह की भूख जिसके अंदर होती है, आग लगी होती है, वो लाइफ में ऐसा कुछ कर गुजरता है जो इतिहास के पन्ने पे उसका नाम छप जाता है। तो इस तरह का जुनून आपके अंदर होना चाहिए। वर्तमान से घबराना मत, चाहे वर्तमान में स्थिति कैसी भी हो, बद से बदतर हालात में भी मुस्कुराना मत छोड़ना।
सेकंड पॉइंट है कि रूटीन हैबिट्स, आपकी जो आदतें हैं, रूटीन है, डेली लाइफ रूटीन है, आप क्या करते हो, उसे जब तक आप चेंज नहीं करोगे आपकी लाइफ में बदलाव कैसे आएगा। हम एक्शन तो वही दोहराते हैं जो हम करते आए हैं और ख्वाब देखते हैं कुछ बड़ा करने का, तो कैसे पॉसिबल है। सिर्फ सपने हम अगर सो के देखते रहेंगे तो हमारे सपने पूरे नहीं होंगे। सपने ऐसे होने चाहिए जो सोने ना दे, सोने ना दे। तो एक्शन लें, अपनी हैबिट्स को बदलें, रूटीन चेंज करें कि हेल्दी होने के लिए आपको क्या करना है। सुबह जल्दी उठना है, सुबह जल्दी उठ के नींबू पानी पीना है, धीरे धीरे पानी पीना है, एक्सरसाइज करनी है, योगा करनी है। तो हम तो अपने लाइफ में बदलाव करते ही नहीं हैं, हम तो सात बजे ही उठेंगे, तो फिर आप बड़े जो लाइफ में पाना चाहते हो वो कैसे बनोगे। बहुत सारे एक्टर हैं जो सुबह जल्दी उठते हैं, उनके पास करोड़ों की प्रॉपर्टी है, फिर भी वो जल्दी उठते हैं। और आपकी तो लाइफ अभी शुरू हो रही है, टीनेजर हो, स्पेशल मैं न्यू यूथ के लिए वीडियो बना रही हूँ। तो आप सोचो क्या आप करोड़पति हो, और हो भी तो क्या सोना ज़रूरी है? अपना कुछ लाइफ में करना है। आप ऐसा काम करो कि आपका नाम से आपके पेरेंट्स की पहचान हो, ये नहीं कि पेरेंट्स के नाम से आपकी पहचान हो। जिस दिन ये काम आप कर लोगे उसी दिन आप कामयाब हो जाओगे। तो इस तरह का जज्बा जुनून आपके अंदर होना चाहिए। और ये आपका लाइफ कब बदलेगा? जब आप खुद बदलोगे। ये आपकी जो लाइफ रूटीन है ये कोई अदर, मैं या कोई भी चेंज नहीं कर सकता, आप खुद चेंज कर सकते हो। आपकी हैबिट्स जो है, good habits अपने अंदर आप खुद डेवलप कर सकते हो। तो इस चीज़ को आपको समझना होगा और अपनी हैबिट्स जो है, जो अच्छी हैबिट्स है, बुक्स पढ़ने की हैबिट है, कम्युनिकेशन स्किल आपको बढ़ानी है, लोगों से बात कैसे करनी है या कुछ भी अपने आप को बेहतर बनाना है, तो अच्छी अच्छी जो भी हैबिट्स है वो अपने अंदर डेवलप करनी होगी। बुक्स पंद्रह मिनट से बुक्स पढ़ें, आउट ऑफ सिलेबस बुक्स पढ़ें, जो जिस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट हो या लाइफ में सक्सेस कैसे करें, जो बड़े-बड़े लोग हैं जिनकी जीवनी है, पंद्रह मिनट ही सिर्फ पढ़ने की हैबिट अपने अंदर डालें। देखिए आप में वन ईयर में सिक्स मंथ आफ्टर कितना बदलाव होगा। तो ये हैबिट्स आप खुद चेंज कर सकते हो। थर्ड पॉइंट है, अपने आप पर फोकस करें, सिर्फ इम्पोर्टेंट काम करें। ऐसा होता है कि हम सुबह जल्दी उठ भी जाते हैं लेकिन हम फेसबुक देखने लगते हैं, इंस्टाग्राम देखते हैं, सोशल मीडिया में बिजी हो जाते हैं, अपने आप पे फोकस ही नहीं करते, उसके लिए टाइम ही नहीं है। खुद को जानो, खुद पे फोकस करो कि आपकी लाइफ कैसे चल रही है।
अभी आपने मम्मी से एक थप्पड़ खाया क्या? कहने का मतलब है कि आपकी लाइफ में present में क्या हो रहा है, घर में आपको लोग क्या बोल रहे हैं, आपकी परिस्थितियाँ क्या है, उस चीज़ पे, उस हकीकत पे आपको रहना है। औरों की लाइफ में क्या हो रहा है इससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए और सिर्फ इम्पोर्टेंट काम पे फोकस करें। लिस्ट बनाएं कि आपको सुबह उठ के सबसे पहले क्या करना है, आपके लिए लाइफ में ज़रूरी काम क्या है, पढ़ना है क्या है, उसी काम पे आपको फोकस करना है। लाइफ में क्या चाहते हो उस चीज़ को भी आपको लिखना है, क्या करना है उस चीज़ को भी लिखना है। इस तरह से अपने आप पे फोकस करो कि आप वन year में क्या चाहते हो, अपने लाइफ से क्या चाहते हो और आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है। वही काम करना है जो दिल कहता है करने को। तो अपने आप पे फोकस करो, खोजो। जब तक आप अपने अंदर ढूंढोगे नहीं, झांकोगे नहीं, कौन झांकने आएगा आपके अंदर? आपको खुद झांकना होगा, अपने आप से देखना होगा, पूछना होगा कि आप क्या चाहते हो। इसलिए अपने आप पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है। सुबह उठ के दस मिनट आप बेड पे ही पड़े रहो, अपने बारे में सोचो कि आपको क्या करना अच्छा लगता है, अपने आप पे फोकस करो। और पॉइंट से डीप वर्क करें, लेज़र फोकस। स्वामी विवेकानंद एक बार स्टडी कर रहे थे, बारात गुजर जाती है और उन्हें सुनाई नहीं देता। तो ऐसा डीप वर्क करें ध्यान से कि कान सुन हो गए आपके, मतलब आपको कुछ सुनाई ना दे, कुछ दिखाई ना दे, आपका सारा फोकस जो काम कर रहे हो उसी पे होना चाहिए। आप आठ घंटे पढ़ते हो, दिन भर लगे रहते हो, ये मायने नहीं रखता। ये रखता है कि डीप वर्क, जो भी आप काम कर रहे हो, स्टडी कर रहे हो, तो एक घंटे में ही आप कितना उसका रिजल्ट हो रहा है, कितना आपको समझ में आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। कितना कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। मैथ की स्टडी कर रहे हो तो मैथ का जो कॉन्सेप्ट है वो अगर समझ में आ जाता है तो आपको उस टाइप की और मैथ क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। तो कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं, इस पे फोकस करो। समझ में आ रहा है कि नहीं, इस पे फोकस करो। रट्टू तोता मत बनो। तो इस तरह से डीप वर्क करें। कोई भी आप काम कर रहे हो, डांस कर रहे हो, सिंगिंग कर रहे हो, कुछ भी करो, उसमें हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करो, डीप वर्क करें। एक बार में आप एक ही काम करें, उस पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए, तभी आप लाइफ में कुछ उखाड़ पाओगे। फाइव पॉइंट से कि खुद की कमियां देखो और उसे दूर करने की कोशिश करो। ब्लेम करना बंद करो कि अगर उस समय ऐसा रहता, वो सिचुएशन में मुझे इतने पैसे मिल जाते तो मैंने ये कोर्स कर लिया रहता, या उस समय मैंने ये डिसीजन लिया होता तो आज मैं यहाँ होती। आपको वर्तमान पे फोकस करना है। जो पास्ट बीत गया वो बीत गया, अब आपको क्या करना है, क्योंकि present में आप जो भी वर्क करते हो उसी पे आपका future निर्धारित होता है। तो इसलिए अब अपनी कमियों को देखो कि आप में क्या कमियां हैं, और अपने संसाधन को देखो, स्रोत देखो, आगे बढ़ने के लिए क्या आपके पास अवेलेबल है, उसी से आपको आगे बढ़ना है।
अपनी कमियों को सुधारना है। किसी पे ब्लेम करके दुनिया ख़राब है, सरकार गवर्नमेंट ख़राब है, हर कोई कहता है, लेकिन हमारे अंदर क्या, हम क्या कर सकते हैं, ये किसी ने सोचा है? ये चीज़ हमें सोचनी है, अपनी कमियों को देखना है, उसे सुधार करना है। अपने पेरेंट्स पे ब्लेम नहीं करना है कि हमारे पेरेंट्स रिच नहीं, हमें उतना पैसा नहीं देते हैं खर्च करने के लिए, अच्छे कपड़े पहनने के लिए, या आपके पास से गाड़ी नहीं है, आप पैदल चलते हो, या आप ये कोर्स नहीं कर पा रहे हो। नहीं, आप खुद में बदलाव करके देखो, खुद की कमियां देखो, उसे उस पर फोकस करो, क्योंकि ये आपके हाथ में है। ये सिचुएशन को आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन अदर पेरेंट्स को नहीं बदल सकते हो। परिस्थितियाँ खुद बदलोगे तो ऑटोमेटिक बदल जाएगी। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। इस पॉइंट है, रियल लाइफ में किसी से भी उम्मीद ना रखें, क्योंकि जब तक हम पेरेंट्स से उम्मीद रखते हैं या किसी अदर पर्सन से बहुत ज़्यादा उम्मीद लगाए रखते हैं तो हमें निराशा हाथ लगती है। तो खुद से उम्मीद रखो कि आप अपने लिए क्या कर सकते हो, अपनी फैमिली के लिए क्या कर सकते हो, या देश के लिए क्या कर सकते हो, अपने लाइफ के लिए खुद क्या कर सकते हो। ये बात हमेशा याद रखना। सेवन पॉइंट से जोश में काम स्टार्ट करके हार मत मानो, रास्ते चेंज करो, तरीके बदलो, जिद्दी बनो। जब तक लक्ष्य प्राप्त ना कर लो तब तक शांत मत रहो। कहते हैं कि जब तक आप अपना लक्ष्य ना पालो तब तक रुको मत, चलते रहो। हाँ, चलने में रास्ते में रुकावटें आएंगी, तो अगर कांटे आ रहे हैं तो उसे हटाओ, और अगर आप में हिम्मत है तो उस कांटे में भी चल के दिखाओ। लहू लुहान हो जाओ, घायल हो जाओ, लेकिन चलो। ऐसा दम रखते हो तो चलो, लाइफ में बदलाव ज़रूर होगा। या तो आप कंकर है, कांटे हैं रास्ते में हटाओ, या उस पर चलो, लहू लुहान होने के लिए तैयार रहो। दुनिया त्याग मांगती है, जो कुछ आप त्याग करते हो, कुछ छोड़ते हो, लाइफ में कुछ पाना है तभी आप आगे बढ़ते हो। ये चीज़ हमेशा याद है। हमेशा अगर हम अच्छा खाना खाएं और हमेशा आराम से रहें तो हम लाइफ में कुछ कर नहीं सकते। उसके लिए हमें मेहनत तो करना होगा, चलना तो होगा, कांटों में भी चलना पड़े तो चलना होगा। एट पॉइंट से कि खुद को सेव रखो। कहने का मतलब है कि मैं पावरफुल हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। पॉजिटिव बातें अपने अंदर डालो। रोज़ सुबह आईना देख के कहो मैं बहुत सुंदर हूँ, मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं वर्ल्ड में सबसे बेस्ट हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो इस तरह का कॉन्फिडेंस खुद को रखो। तो ऐसे कमेंट्स आते हैं, मैम मेरी नाक अच्छी नहीं है, पसरी हुई है, मेरी आंखें छोटी हैं। ये ईश्वर की देन है, इसमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। आपको दिमाग लगाना है कि ईश्वर ने आपको क्या दिया है, उसके लिए उनको thanks करना है। क्या नहीं दिया, क्या चीज़ें अच्छी नहीं है, उस पर फोकस नहीं करना है। अगर आप चाहो सुधारना तो सुधार सकते हो। क्या आप आंखें बड़ी कर सकते हो? जो चीज़ हम कर सकते हैं हमारे हाथ में, उस पर हम पे फोकस करना चाहिए।
तो खुद को सेव रखो, इन सब जो बातें बहुत छोटी होती हैं उनसे ऊपर उठो। जो अच्छा गाना गाते हैं, सिंगर होते हैं, अच्छा डांस करते हैं, उनके अंदर कोई टैलेंट होता है, क्या हम उनकी आंखें देख के उन्हें जज करते हैं या उनसे प्रेम करते हैं, उन्हें जानते हैं, पहचानते हैं? नहीं, उनकी बातों से, उनकी योग्यता से। तो आप अपनी योग्यता को बढ़ाओ, उस पर आपको ध्यान देना है। इससे आप खुद को सेफ भी रखोगे, आपका माइंड इधर उधर जाएगा भी नहीं, भटकेगा नहीं, सारा फोकस आपका रहेगा एक जगह पे, जो आप लाइफ में करना चाहते हो वही करो। नाइन पॉइंट से अपने लिए लिमिट सेट करो। हाँ, आपको क्या करना है नहीं करना, आप टीनेजर हो, न्यू यूथ हो, देश की शान हो, आन हो, भविष्य हो, अपने लिए लिमिट सेट करो कि आपको क्या करना है क्या नहीं, कितने बजे तक रात देर रात घर से बाहर नहीं रहना है, क्या ड्रिंक लेना है या नहीं लेना है, किन चीज़ों को हाथ लगाना है, क्या पीना सही है नहीं है। अब आप बड़े हो गए हो, समझदार हो गए हो, पढ़े लिखे हो, अपने आप को काबिल बनाना है तो लिमिट लाइफ में एक बाउंड्री सेट करना बहुत ज़रूरी है। आपके पेरेंट्स ही बार बार याद दिलाएंगे, बेटा स्कूटी धीरे चला या स्कूटर धीरे चला, बाइक चला, या और भी बहुत सारी बातें, बेटा पढ़ाई कर ले। नहीं, जब तक आप सेल्फ डिसिप्लिन नहीं रखोगे, अपने लिए बाउंड्री खुद सेट नहीं करोगे, आपको खुद नहीं टाइम पे उठना, अलार्म से उठना होगा, तब तक दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं बदल सकती, आपकी लाइफ नहीं बदल सकती। उसके लिए आपको जागना होगा, अवेयर रहना होगा, अपने लिए, खुद के लिए आप करो। ये नहीं सोचो कि मैं बड़ा होके कमाऊंगा तो मम्मी को दूंगा, पापा को दूंगा या देश के लिए कुछ करूंगा। नहीं, आप अपने लिए लिमिट सेट करो, आपकी लाइफ सेफ रहेगी। क्योंकि आप तेज़ भागते हो तो खुद तो जाओगे ही, पेरेंट्स की भी जो आपसे उम्मीदें हैं वो भी जाएगी। तो आप खुद जाओगे कि नहीं जाओगे, खुद के लिए आप लिमिट सेट करो। पहले खुद के लिए जीना स्टार्ट करो, खुद से लव करो और खुद के लिए लिमिट सेट करो। आपकी लाइफ के लिए बहुत अच्छी रहेगी, आपकी लाइफ में बदलाव तो होगा ही होगा। इन पॉइंट से कि ग्रुप में रहकर आगे बढ़ें, पढ़ें, कुछ इससे ओपन माइंड होता है, क्योंकि बहुत कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं, ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जो अकेले हम नहीं समझ पाते हैं। तो इसमें अगर ग्रुप में रह के आप पढ़ाई करते हो या ग्रुप में अपने दोस्तों से बातें करते हो तो बहुत कुछ आपको सीखने और जानने और समझने का मौका मिलता है। इसलिए ग्रुप में रहना बहुत ज़रूरी है। अकेले रहना भी अच्छा है, लेकिन आप अपने लाइफ के 10-15 मिनट भी दोस्तों के साथ ज़रूर बिताओ और ग्रुप में रहकर देखो, लाइफ जीना आसान हो जाएगा। और लोगों से बातचीत करो, ओपन माइंडेड बनो और मिलजुल कर रहना सीखो, क्योंकि सबका विकास होता है अगर हम सब साथ रहते हैं। इंद्रधनुष के भी सारे रंग साथ होते हैं तभी वो खूबसूरत दिखता है। तो ये बात आप ज़रूर याद रखो। पॉइंट है कि जो आपको आगे बढ़ने से रोकती है उन बातों को समझना है, अपने वीकनेस को भी लिखना है, कमजोरी को, और उस कमजोरी को दूर करना है। और जो भी आपने डिसीजन लिया है उस डिसीजन पे आपको कायम रहना है।
और अपने life से आपको खुश रहने के लिए अपने life को बदलना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए खुद को, खुद में बदलाव होना चाहिए, खुद को बदले। कई बार ऐसे होता है कि हम पास होते हुए भी दूर होते हैं, खुद से दूर होते हैं, क्योंकि हम खुद के लिए टाइम नहीं है, खुद के लिए हेल्दी फूड खाने का समय नहीं है, खुद के लिए हम स्किन पे केयर नहीं करते हैं, या खुद life में बहुत बड़ा बनना चाहते हैं लेकिन उसके लिए हम पंद्रह मिनट भी स्टडी में नहीं देते हैं। तो आप खुद के लिए टाइम निकालें, खुद पे फोकस करें और अपनी life को change Karen, क्योंकि जब तक आप नहीं चाहेंगे आपकी life को कोई बेहतर नहीं बना सकता, कोई चेंज नहीं कर सकता है। तो अपनी life को खुद आपको इम्प्रूव करनी है। आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।